Hello everyone, so article 136 में बात करी है Special Leave to Appeal by the Supreme Court कि Supreme Court जो है एक Special Leave दे सकता है अपील करने के लिए मतलब क्या है? कि अपील के जो प्रोविजन दे रखे हैं Constitution of India में कि आप Supreme Court में अपील करना चाते हैं तो अपन ने देखे थे कि article 133 प्लस article 134A certificate मिलेगा तो अपील करो 34A जो प्रोविजन देखा तो criminal matter में अपील करो अब ये जो section बनाया है ये जो article बनाया है 136 ये एक तरह से special leave petition नाम से जाना जाता है इसमें क्या होता है? कि Supreme Court अगर कह देता है कि इस matter पे आप special leave बुला सकते हैं मतलब जो 133 में आपने जा पा रहे हैं 134 में आपने जा पा रहे हैं आपको certificate issue नहीं हुआ है तो 136 में आपके पास power होती है कि आप special leave to appeal जो है वो grant करवा ले है Supreme Court से और Supreme Court में आप appeal लगवा दें तो जो 136 से इसमें लिखा हुआ है कि पूरे chapter जो है जो ही chapter चल रहा है इस chapter में कुछ भी लिखा हुआ हो जो articles जो अपन पढ़ रहे हैं Supreme Court के इसमें कुछ भी बात लिखी हो Supreme Court को अगर ऐसा लगता है कि किसी भी judgment में किसी भी decree में determination में या sentence में या order में जो दिया गया है या pass किया गया है या court के द्वारा दिया गया है या tribunal के द्वारा दिया गया है भारत के territory के जो अंदर है उसमें appeal हो नहीं है तो वो grant कर सकता है special leave to appeal अब बात आती है judgment क्या है judgment basically जो judgment जो judge लिख के देता है decree क्या है decree basically एक parties के जो rights है वो determine करती है determination मतलब clear qualification हो रहा है कि ये चीज़ तो ये सही है और ये चीज़ ये सही नहीं है sentence का मतलब कोई भी आपको सजा मिलती है punishment मिलता है कि आपको death penalty मिल रही है कि life imprisonment मिल रहा है कि fine की सजा है या कोई order कि आप ऐसा नहीं करेंगे prohibition का order है या पैसा नहीं करेंगे या फिर आप करवना पड़ेगा इस तरह के order अब वो अगर कोई tribunal है या कोई court है जो pass करता है तो उस पे special leave to petition दी जा सकती Supreme Court के द्वारा 136 जो article है वो ये बात करता है special leave to petition basically ये article जो बनाया इया इसका purpose ये है प्रोसेडिंग का कम से कम at the end हमें end करना है मतलब प्रोसेडिंग कम से कम खतम हो कि ऐसा नहीं हो कि पार्टी को ऐसा लगे क्या हमें जो है वो हाई court ना जो जई मेंट दी हम उसे satisfied नहीं और हम अपील भी नहीं कर पा रहे है तो हम क्या करें तो ये एक basic एक तरह से 136 जो है एक alternate procedure दे दी कि आप यहाँ पर अपील लगा सकते है although वो civil matter हो चाहा criminal matter हो कोई फरक नहीं पड़ेगा so clause 2 है इसका उसमें कहता है कि अगर army वाले जो court होते है army के tribunals होते है arm tribunals जो होते है वो कोई भी order वगेरा या कोई भी judgment है या कोई भी degree देते है judgment है, determination है, sentence है या order है वो degree क्यों ने देंगे कि वो civil court नहीं कहलाते है तो judgment है, determination है, sentence है या order है अगर वो pass करते है तो उन पे special leave to petition नहीं apply करेगा ये है article number 136 special leave to petition इसको कह सकते हैं